नमस्ते गाइस, और आज की फाइट वीडियो में सबसे पहले बात करते हैं bo nickal ने क्या कहा khamzat chimaev के बारे में। तो बेसिकली bo nickal का ये कहना है मिडलवेट डिवीजन में कपल ऑफ गुड फाइटर्स हैं जो रैंकिंग को क्लाइंब कर रहे हैं, बट अगर उसे गेस करना है कि टाइटल शॉट के लिए नेक्स्ट फाइटर कौन होगा तो वो गेस करता है इजराइल Adesanya. बट यहीं पर khamzat chimaev की बात करते हुए bo nickal का ये कहना है कि definitely at some point UFC Khamzat Chimaev को भी टाइटल शॉट देगी और उसे नहीं लगता कि khamzat chimaev को एक और फाइट करनी होगी, क्योंकि उसके ओपिनियन में khamzat chimaev का टाइटल शॉट कंफर्म हो गया है। बट क्या khamzat chimaev को टाइटल शॉट मिलने से वो एग्री करता है? तो बिल्कुल नहीं, वो इस चीज से जरा भी एग्री नहीं करता, क्योंकि khamzat chimaev ने एक भी मिडलवेट फाइटर से फाइट नहीं की है। इवन अगर उसकी बात करें तो उसने भी khamzat chimaev से ज्यादा मिडलवेट फाइटर्स के साथ फाइट की है। अगर khamzat chimaev और Paulo Costa की फाइट होती और वहां पर अगर khamzat chimaev जीतता तब उसे इसको लेकर कोई प्रॉब्लम नहीं होती, बट khamzat chimaev की फाइट हुई एक वेल्टरवेट फाइटर कमारू उस्मान के साथ, वो भी एक शॉर्ट नोटिस में। अब khamzat chimaev की बात लगी है तो रिसेंटली जैरेड कैननियर ने भी khamzat chimaev को कॉल आउट किया है, जहां पर जैरेड कैननियर ने यह कहा कि khamzat chimaev अभी नंबर 9 रैंक पर है, बट वो स्टिल चाहता है khamzat chimaev के साथ फाइट करना अगर वो फाइट होती है नंबर 1 कंटेंडर की। वो इंजरी से वापस आ रहा है और अगर उसे नेक्स्ट टाइटल शॉट नहीं मिलता है तो लॉजिकली देखा जाए तो फिर वो चाहता है khamzat chimaev के साथ फाइट करना। ufc रियली चाहती है khamzat chimaev को टाइटल शॉट देने का, बट उससे पहले वो देखना चाहता है कि khamzat chimaev उसके अगेंस्ट कैसे फाइट करता है। जैरेड कैननियर का ये भी कहना था कि वो चाहता है कि वो khamzat chimaev के साथ 5 राउंड्स की फाइट करे ताकि वो ये देख सके कि khamzat chimaev 5 राउंड्स तक फाइट भी कर सकता है या फिर नहीं। आज की नेक्स्ट 5 वीडियो में बात करते हैं tony ferguson ने क्या कहा अपने फ्यूचर को लेकर khabib nurmagomedov के बारे में एंड ऑल्सो Conor McGregor के बारे में। तो tony ferguson ने इंस्टाग्राम में एक काफी लंबी लाइव स्ट्रीम की है, तो बेसिकली यहां पर मैं इन शॉर्ट मेन पॉइंट्स को कवर कर रहा हूं, जहां पर अपने फ्यूचर को लेकर tony ferguson ने यह कहा कि वो रिटायरमेंट नहीं ले रहा है। जो भी ये बोल रहा है कि उसे रिटायरमेंट ले लेनी चाहिए, they all can fuck off, और वो उनकी केयर नहीं करता है। अभी वो अपनी इंजरी से रिकवर कर रहा है और जैसे ही वो अपनी इंजरी से रिकवर कर जाएगा वो फिर से ट्रेनिंग कैंप में जाएगा और वो डेफिनेटली फाइट करेगा। अब इसके बाद जिन लोगों को याद होगा तो ये रूमर चल पड़े थे कि tony ferguson दागिस्तान जा रहा है ट्रेनिंग करने के लिए और मे बी वो ट्रेनिंग करे khabib के साथ। तो इसी चीज को लेकर tony ferguson जरा भी हैप्पी नहीं था, जहां पर tony ferguson ने यह कहा कि वो कभी भी khabib जैसे पर्सन के साथ ट्रेनिंग नहीं करेगा। khabib का 29-0 का जो अनडिफीटेड रिकॉर्ड है उसके बारे में tony ferguson का यह कहना था कि वो सारा रिकॉर्ड फेक है। khabib के ओपोनेंट्स बंच ऑफ कैंस थे जिनके पास एक भी विन नहीं थी और विंस वाले फाइटर्स के रिकॉर्ड में डबल या फिर ट्रिपल लॉसेस थे और इसीलिए वो फैट हेड khabib के साथ कभी भी ट्रेन नहीं करेगा। अब इसके बाद Conor को भी इंक्लूड करते हुए tony ferguson ने यह कहा कि khabib और Conor बेसिकली दोनों ने उसको अवॉइड किया और वो दोनों बंच ऑफ पुसीज हैं। वो होप करता है कि जब वो 50 समथिंग इयर्स का हो जाएगा तब दोनों के पास थोड़ी सी करेज आ जाए और फिर वो उसके साथ फाइट कर ले।
I am pretty sure अभी तक हर कोई थक गया होगा ये बोलते हुए कि tony ferguson को रिटायरमेंट ले लेनी चाहिए, but now it's looking like जब तक tony ferguson का ufc के साथ जो कॉन्ट्रैक्ट है वो ओवर नहीं हो जाता तब तक tony ferguson रिटायर नहीं होगा। आज की नेक्स्ट 5 वीडियो में बात करते हैं इजराइल अदेसान्या के एक हिंट के बारे में, जहां पर उसकी स्टोरीज को देखकर ऐसा लग रहा है कि वो अपनी next fight middleweight champion Dricus du Plessis के साथ कर सकता है। तो बेसिकली अदेसान्या ने जो स्टोरीज को डाला है वहां पर ड्रिकस डुप्लेसी अपनी विन के बाद ये बोल रहा है कि जब उसने रॉबर्ट विटेकर को डिफीट किया था तो वहां पर शाइन करने की उसकी मोमेंट थी, बट इजराइल अदेसान्या ने उस मोमेंट को छीन लिया। अब वो चाहता है कि वो अदेसान्या के साथ फाइट करे। और उसके बाद बेसिकली अदेसान्या की फाइटिंग हाईलाइट्स की वीडियो चलती है, जहां पर इस पूरी वीडियो को देखकर ये क्लियर हो जाता है कि Israel Adesanya basically Dricus du Plessis के कॉल आउट को एक्सेप्ट कर रहा है। एंड ऑल्सो जो ड्रिकस ने ये बोला कि अदेसान्या ने उसकी शाइन को छीन लिया था, तो इसके बारे में भी अदेसान्या ने ये लिखा कि उसने किसी की भी शाइन को नहीं छीना और उसने अपनी खुद की शाइन को भी लूज नहीं किया है। या तो फिर अदेसान्या या फिर Khamzat Chimaev, but I really want कि इन दोनों में से कोई भी फाइटर हो जाए वो ड्रिकस डुप्लेसी के साथ फाइट करे, ताकि फाइनली ये कार्ड ufc 300 जैसे बड़े कार्ड के लिए एक वर्दी कार्ड बन जाए। आज की नेक्स्ट 5 वीडियो में बात करते हैं ufc में newly signed Michael Page Venom के बारे में। तो ufc के पूरे गियर में ये रही माइकल पेज वेनम की न्यू लुक। ufc 299 में माइकल पेज वेनम अपना डेब्यू करने वाला है, जहां पर वो फाइट करेगा केविन हॉलैंड के साथ। आज की नेक्स्ट 5 वीडियो में बात करते हैं दो न्यू रूल्स के बारे में जिनको रिसेंटली ही प्रपोज किया गया है, और अगर इन रूल्स को मेजॉरिटी वोट्स मिल जाते हैं तो फिर ये रूल्स हमें ufc में भी देखने को मिल जाएंगे। अब ये जो दो रूल्स हैं इसमें सबसे पहला ग्राउंडेड ओपोनेंट का रूल है और सेकंड रूल है 12 to 6 elbows. इन दोनों को लेकर हमें चेंजेस देखने को मिल सकते हैं और जिनको भी इन दोनों रूल्स के बारे में डिटेल में जाना है लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा या फिर टॉप राइट कॉर्नर में जो आई बटन है वहां पर भी क्लिक करके इन दोनों रूल्स के बारे में देख सकते हो। तो एंडी फॉस्टर जो कैलिफोर्निया स्टेट एथलेटिक कमीशन का डायरेक्टर है, उसका रिसेंटली 12 to 6 elbows को लेकर यह कहना था कि ये जो 12 to 6 elbows को बैन किया है ये बहुत ही ज्यादा पुराना रूल है और एक काइंड ऑफ एक स्टूपिड रूल है जो जरा भी सेंस नहीं बनाता, इसलिए वो चाहता है कि 12 to 6 elbows को अनबैन कर दिया जाए या फिर अगर एल्बोस को बैन ही करना है तो सारी ही एल्बोस को बैन कर दिया जाए। और अगर ग्राउंडेड ओपोनेंट के बारे में बात करें तो एंडी फॉस्टर का यह कहना था कि एग्जिस्टिंग रूल जो अभी रन कर रहा है वो ग्राउंडेड ओपोनेंट को लेकर जरा भी सॉल्यूशन नहीं देता है, बल्कि इस रूल से और भी ज्यादा कंफ्यूजन हो जाती है, इसीलिए वो चाहते हैं कि हैंड्स की जो इन्वॉल्वमेंट है उसको पूरा ही खत्म कर दिया जाए। इसका मतलब ये है कि अगर पूरा हैंड मैट को टच कर रहा है या इवन अगर फिंगर्स भी टच कर रही हैं, ये दोनों ही जो न्यू रूल को प्रपोज किया है उनमें जरा भी मैटर नहीं करेगा, क्योंकि अगर ओपोनेंट को ग्राउंडेड ओपोनेंट बनना है तो फिर फीट और हैंड्स के साथ एक थर्ड बॉडी पार्ट भी टच होना चाहिए, लाइक एल्बोस होगी, नीज होगी, बैक होगी या फिर कोई और बॉडी पार्ट, और तभी उस ओपोनेंट को एक ग्राउंडेड ओपोनेंट बोला जाएगा। So that's it for today guys. आज की फाइट वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please make sure to like and subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।